दोस्तों हाल ही में हमारे बडोसी देश नैपाल में एक दर्दनाख हाथसा हुआ जिसमें एक एरप्लेन क्रैश हो गया हर कोई प्लेन का ब्लैक बॉक्स धूंडने लगा लेकिन सवाल ये है कि ये ब्लैक बॉक्स होता क्या है जब इतना बड़ा एरप्लेन पूरी तरीके से तबा हो जाता है तो ये छोटा सा बॉक्स कैसे बच जाता है देखिये ब्लैक बॉक्स को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि अगर कोई विमान क्रैश हो जाता है तो इसमें मुझूद ब्लैक बॉक्स को कुछ ना हो इसलिए इसे 11,000 डिग्री सेल्सियस पर टेस्ट किया जाता है चाहे विमान में कितनी भी तेज आंग लग जाए लेकिन इसको कुछ नहीं होगा और इतना ही नहीं ब्लैक बॉक्स को 7,000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जमीन पर भी फैका जाए तो भी इस बॉक्स को कुछ नहीं होगा इसे मजबूत इसलिए बनाया जाता है क्योंकि इसमें विमान की हर छोटी से छोटी चीज रिकॉर्ड होती है जिससे ये पता चल जाता है कि हाथसे से पहले विमान में क्या गतिविदिया हो रही थी